नमः संस्कृताय Student Solution Classes में आपका स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने दसवें लेसन के प्रश्नोत्तर किए, आज हम ग्यारहवां लेसन स्टार्ट करेंगे। तो ग्यारहवां जो पाठ है वो महाराणा प्रताप पर ही है। इस पाठ के अंदर महाराणा प्रताप की जो बात होती है भामाशाह से और किसी सरदार से की हुई, उस बात का जो कथानक है या एकांकी इसमें दी गई है। तो पहले पाठ का परिचय देख लेते हैं। इयम् एकांकी डॉक्टर नारायण शास्त्री कांकरेण विरचिता अस्ति। ये एकांकी डॉक्टर नारायण शास्त्री कांकर द्वारा रचित है। अस्य महोदयस्य जन्म जयपुर नगरे अभवत्। इन महोदय का जन्म जयपुर नगर में हुआ। अनेन Sanskrit भाषायाम अनेका एकांकिया लिखिता। इन्होंने इनके द्वारा Sanskrit भाषा में अनेक एकांकी लिखे गए हैं। तासाम संकलनम, उनका संकलन एकांकी Sanskrit नवरत्न सुषमा नामके अनेनैव विरचिते ग्रंथे अस्ति। तो उनका जो ये संकलन है एकांकी Sanskrit नवरत्न सुषमा नामक इनके ही द्वारा लिखे गए ग्रंथ में है। अकबरेण सह युद्धं कुर्वन् धनाभावे सैन्यशक्तेर्भावे खिन्नः महाराणा प्रताप स्वदेशं परित्यक्तुं समुद्यतः भवति। तो अकबर जो था, अकबर के साथ युद्ध करते हुए धन के अभाव में, धनाभावे धन के अभाव में, सैन्य शक्ति के अभाव में दुखी महाराणा प्रताप, खिन्न अर्थात दुखी महाराणा प्रताप स्वदेश त्यागने के लिए तैयार हो जाते हैं। परित्यक्तुम अर्थात त्यागने के लिए समुद्यत भवति तैयार हो जाते हैं। तस्मीन अवसरे, उस अवसर पर मेवाड़ मंत्री भामाशाह, मेवाड़ के जो मंत्री थे भामाशाह, आगत्य आकर के स्वकीयां विपुला धनराशिं देशस्य स्वतंत्रतायै प्रतापाय समर्पयति। तो महाराणा प्रताप को वो जो भामाशाह होते हैं वह आकर अपनी विपुल धनराशि देश की स्वतंत्रता के लिए प्रताप को समर्पित करते हैं। इत्थस इत्थस्मिन् एकांक रूपके महाराणा प्रतापस्य कर्तव्य बुद्धिः स्वराष्ट्रस्य स्वतंत्रतायै दृढ़ इच्छा शक्ति स्वाभिमान भामाशाहस्य उदारता देशरक्षायै स्वसंपत्ति समर्पणं च इत्येवमादयः विशिष्टा गुणा वर्णिता सन्ति। तो इत्थस्मिन् अर्थात इस प्रकार इस एकांकी रूपक में महाराणा प्रतापस्य महाराणा प्रताप की कर्तव्य बुद्धि, अपने राष्ट्र की स्वतंत्रता के लिए दृढ़ इच्छा शक्ति, स्वाभिमान और भामाशाह की उदारता और देश रक्षा के लिए अपनी संपत्ति का समर्पण आदि इस प्रकार के गुण वर्णित हैं। विशिष्टा गुणा वर्णिता सन्ति, तो इस प्रकार के विशिष्ट गुण वर्णित हैं। तो अब पाठ शुरू करते हैं। स्वदेशं कथयं रक्षेयम।
तो मेवाड़ाधिपति महाराणा प्रतापः अरण्ये स्वसहचरेण सह एकस्यां शिलायाम् उपविष्ट वर्तते। तो मेवाड़ाधिपति अर्थात मेवाड़ के अधिपति या महाराजा महाराणा प्रताप अरण्य अर्थात वन में या जंगल में अपने साथियों के साथ एक शिला पर उपविष्ट अर्थात बैठे हुए हैं। असौ प्राणे अपि स्वदेशं रक्षितुम इच्छति, वह प्राणों की बाजी लगाकर भी अपने देश की रक्षा करना चाहते हैं। साधना भावात किमपि कर्तुम असमर्थ, साधन के अभाव में, साधन के अभाव में कुछ भी करने में असमर्थ वे समनसि किंचित विचारयन् अस्ति, तो वह अपने मन में कोई विचार कर रहे हैं। तो प्रताप, प्रताप बोलते हैं, अरे धिक मामह, अरे मुझे धिक्कार है। यदि यह मातृभूमिं रक्षितुं न शक्नोमि, यदि मैं अपनी मातृभूमि की ही रक्षा नहीं कर सकता हूँ तो किम अत्र वासेन में प्रयोजनम, तो यहाँ रहने से क्या प्रयोजन है। दीर्घ निश्वसिति, लंबी श्वास भरते हुए। सर्वदार, सर्वदार अर्थात होता है सरदार, कोई राजपूत सरदार। राजा राजोचितम प्रणम्यम, तो ततः प्रविशति कश्चन राजपुत्र सर्वदार, तभी कोई राजपूत सरदार प्रवेश करता है। सर्वदार वह कहता है राजोचितम प्रणयम, वह राजा के अनुरूप प्रणाम करके कहता है विजयताम विजय, विजयताम महाराज, मतलब महाराज की जय हो, महाराज की जय हो। प्रताप, प्रताप बोलते हैं दीर्घ निश्वस्य मुखम उन्नमय च, तो एक लंबी सांस लेकर और मुख को ऊपर उठा करके हा धिक अर्थात धिक्कार है। विजय ध्वनिम कृताम त्वम अपि किम एवं वा लज्जयसे भ्रातः, तो विजय ध्वनि अर्थात जय जयकार करके तुम भी क्या इस प्रकार मुझे लज्जित कर रहे हो भ्राता अर्थात भाई। तो उनको ये लगता है कि ये मेरी एक प्रकार से निंदा है। तो सर्वदार सरदार बोलते हैं प्राणाधार, प्राणों के आधार, इदम किम इदम भवान वदति, आप ये क्या कह रहे हो। स्वधर्माय भवताम सर्वम किम अपि कृतम, अपने धर्म के लिए आपने सब कुछ तो किया। स्व, स्वधा, स्वाधीनताये सर्वम किम अपि सोढम, आपने धर्म के लिए आपने सब कुछ तो किया, स्वतंत्रता के लिए सब कुछ भी सहन किया। तो स्वदेशम परित्यक्तुम तु समुद्यतः अस्ति, भवतः सदा विजयः एवं भविष्यति, तो आपकी तो सदा ही विजय ही रहेगी। प्रताप बोलते हैं कीदृशस्तावद विजय, तो विजय कैसी। स्वदेशम परित्यक्तुम तु समुद्यतः अस्मि, स्वदेश को त्यागने के लिए तैयार हूँ।
द्वितीय सर्वदार, दूसरा जो सरदार होता है वह उत्थाय सा अंजलि, उठकर हाथ जोड़कर, नहीं नहीं महाराज, यत्र यत्र भवान गमिष्यति तत्र तत्र वयम अपि अनुगमिष्याम। मतलब जहाँ जहाँ आप जाएँगे वहाँ वहाँ हम भी आपके पीछे पीछे जाएँगे। प्रताप, प्रताप कहते हैं एवं न वाच्यम, ऐसा मत कहो, भवन्तः अत्र स्थित्वा एव मातृभूमेः सेवां कुर्वन्तु। ऐसा मत कहो, आप यहाँ ठहर कर ही अपनी मातृभूमि की सेवा करो। ती-, तृतीय सरदार, तीसरा सरदार बोलता है, नहीं भगवान, अस्माकं सेवा भवतां सह सन्ति। नहीं भगवान, हमारी सेवाएँ आपके साथ हैं। वयं तु भवतां सह एव निवत्स्याम। हमारी सेवाएँ आपके साथ हैं, हम तो आपके साथ ही चलेंगे या रहेंगे। प्रताप, यद रोचते भवद्भ्यः, आपको जो अच्छा लगे करो। कुर्वन्तु अर्थात करो। न अहं भवत विश-, विवशान करोमि, मैं आपको विवश नहीं करता हूँ। महाराणा प्रतापेन सह सर्वे अपि अनुचरा, महाराणा प्रताप के साथ सभी सेवक वहां से उठकर ततः उत्थाय भीलाम आवासस्य मध्यात्, वहां से उठ करके भीलों की बस्ती के बीच से होकर निकलते हैं। आगे प्रथम भीलः, अब वो जब भीलों की बस्ती से होकर के निकलते हैं तब पहला जो भील होता है वह बोलता है, हाँ भगवन। तो वह कहता है, अरे भगवन, अद्य कीदृशं समयः आगतः, अर्थात अर्थात हे भगवान, आज कैसा समय आ गया है। प्रताप अपि स्वदेश परित्यज्य अन्यत्र प्रस्थित अस्ति। प्रताप अपने स्वदेश अर्थात अपने राज्य को त्याग करके अन्यत्र प्रस्थान कर गए हैं। तभी दूसरा भील बोलता है, न जाने न जाने अस्य मेवाड़ देशस्य भाग्य किम लिखितम अस्ति, कि ना जाने इस मेवाड़ के देश मेवाड़ देश के भाग्य में क्या लिखा है। हे दीन दयालो परमेश्वरः त्वम अपि अद्य इयान निष्ठुरः कथम जातः। हे दीन दयाल परमेश्वर, तुम भी आज इतने निष्ठुर कैसे हो गए। तभी तृतीय भील बोलता है, हा धिक, अरे धिक्कार है। वराकस्य समीपे न जीवन सामग्री, बेचारे के पास ना तो जीवन यापन की सामग्री है, ना च युद्ध सामग्री एवं विद्यते, और ना ही युद्ध करने की कोई सामग्री है। मातृभूमि दुर्दशाम स्वचक्षुषाम कथम द्रक्ष्याम, और अपनी मातृभूमि की दुर्दशा अपनी ही आँखों से कैसे देखेंगे। रोदिति, और ऐसा करके रो देता है। भीलानाम प्रलापम श्रुत्वा, भीलों के प्रलाप को सुन करके एक साथी जो सहचर है एक, वह बोलता है, हा धिक, अरे धिक्कार है।
एते भिल्ला सत्यम एवं वदन्ति, ये जो भी भील हैं ये सत्य ही बोल रहे हैं, सच कह रहे हैं। अयम समय देशाय धर्माय च न शोभनः, ये समय देश और धर्म के लिए अच्छा नहीं है। परम किम क्रियेत, लेकिन क्या किया जाए। असि निस्सहाय प्रतापाय ददत, तलवार को निकालकर प्रताप को देता हुआ। प्रभो स्वामी, बलिम ददातु मम भवान अनेन, इस तलवार से मेरी बलि चढ़ा दो। न आत्मचक्षुषा मेवाड़ भूमि दुर्दशां द्रष्टुम शक्यते, अपनी आंखों से मेवाड़ भूमि की दुर्दशा नहीं देखी जा सकती है। तब द्वितीय सहचर बोलता है, सत्यम एवं सांप्रतम जीवनम नरकयाते, सचमुच ही अब जीवन नरक होता जा रहा है। भिल्ला, हा अरे या फिर हाय, अस्माकम अपि जीवनेन को लाभः, हमारे जीवने से भी क्या लाभ। यदि वयम देश रक्षाय न किम अपि कर्तुम समर्था, यदि हम अपने देश की रक्षा के लिए कुछ करने के लिए समर्थ नहीं हैं, तदा मरणम एवं अस्माकं श्रेयस्करम, तो हमारा मरना ही बेहतर है। प्रताप, तब प्रताप बोलते हैं, हा धिक भवन्त सर्वे इदं किम कुर्वन्ति। तो प्रताप कहते हैं कि अरे धिक्कार है, आप सभी लोग ये क्या कर रहे हो। आत्महननम महत पापम वर्तते, आत्महत्या महापाप कही गई है। स्थीयताम स्थीयताम स्थीयताम, अर्थात ठहरिए ठहरिए। कष्टानि सोढवा वीरगत्या मरणम कल्याणकरम कथ्यते, कष्टों को सहन करके वीर गति से मरना कल्याणकारी कहलाता है। इत्थम आत्महनन तु नपुंसकानां कर्म, और इस प्रकार की आत्महत्या तो नपुंसकों का काम है। किंचित धैर्येण विचारयितुम, किंचित अर्थात कुछ धैर्य के साथ विचार कीजिए। पृष्ठतः ध्वनि भवति स्थीयताम स्थीयताम प्रभो स्थीयताम स्थीयताम, तभी पीछे से एक ध्वनि होती है कि ठहरिए ठहरिए महाराज, ठहरिए ठहरिए। प्रताप बोलते हैं, परिचित ध्वनि में आकर्ण्यम सोहा सोत्साहम, अर्थात परिचित आवाज से सुनकर उत्साह के साथ, वो आवाज उन्हें परिचित लगती है, तब वह उत्साह के साथ अरे सर्वदार, अरे सरदार, वृक्षम आरुण्यम दृश्यताम तुम तावद कम अयम शब्दायते, वृक्ष पर चढ़कर तो देखो कि कौन आवाज दे लगा रहा है। सर्वदार तथा निपुणम निरीक्षणमाम, ठीक है, भली भांति देखता हुआ। महाराज मेवाड़ मंत्री भामाशाह इव कश्चन आगच्छन् प्रतीयते, कि मेवाड़ के मंत्री भामाशाह जैसे कोई आते हुए प्रतीत होते हैं। तब प्रताप कहते हैं, हूँ किम उक्तम। प्रताप कहते हैं, हूँ हूँ क्या कहा। भामाशाह तस्य कथम इदम ज्ञातम अभि अभिभूत, उसको ये कैसे मालूम हो गया? अस्तु तावत प्रतीक्षामहे, तो खैर तब तक प्रतीक्षा करते हैं। तम भामाशाह धनराशि ग्रंथिम आदाय आयाति, भामाशाह धनराशि की पोटली लेकर आ रहे हैं। प्रताप दीर्घ निःश्वस्य भामाशाह प्रणम्य प्रणाम, अन्नदाता अर्थात अन्नदाता। सेवकम संत्यज्य क्व प्रस्थीयते श्रीमता। अब जो भामाशाह हैं वो उनको प्रणाम करके कहते हैं, अन्नदाता सेवक को त्याग कर श्रीमान जी कहाँ को प्रस्थान किया जा रहा है? तब प्रताप ने दीर्घ निश्वास से लंबी सांस लेकर के, न क्वापि बंधो, न कहीं नहीं, न कहीं नहीं बंधु, गंतुम शक्यम अपि तु न, जा भी तो नहीं सकता, पार्श्वे धनम नैव, पास में धन नहीं है, न च सेना एव, सेना नहीं है, अहम स्वदेशम कथम रक्षेयम। ये लेसन का ही नाम आ गया है कि पास में सेना नहीं है, धन नहीं है, तो मैं अपने देश की रक्षा कैसे करूं। अस्माद एव मनः दोलायितम अस्ति, तो इसलिए मेरा मन डगमगा रहा है। भामाशाह बोलते हैं, महाराज यदा इमान समाचारान आश्रमयम तदा हृदय में भग्नम इव अभवम। कि महाराज जब इन समाचारों को सुना तब मेरा हृदय टूट सा गया। धन ग्रंथिम निर्दिश्य, धन की पोटली की ओर निर्देश करते हुए, इयम पुनः संपत्ति कस्मै प्रयोजनाय, फिर ये संपत्ति किस प्रयोजन के लिए? यदि ईदृशे एव अवसरे न इयम उपयुज्येत, यदि ऐसे अवसर में इसका प्रयोग नहीं किया जाता। प्रताप, भवान सत्यम वदति, तुम सत्य कह रहे हो। भामाशाह, यदि एव गृह्यताम भवदीय संपत्ति श्रीमता एव, यदि ऐसी बात है तो आप इस संपत्ति की श्रीमान ही स्वीकार करें। त्रोटयताम पारतंत्र्य श्रृंखला भी, तोड़ दो परितंत्रता की बेड़ियों को। लोहमयम बाहुभी, इन लोहे या फिर इन फौलादी भुजाओं से। स्वतंत्र क्रियताम स्वदेश, और अपने देश को स्वतंत्रता दीजिए। सुरक्षिताम धर्म, और धर्म को सुरक्षित कीजिए। धनस्य ग्रंथिका चरणयो अर्पयति सम प्रणाम, धन की पोटली को प्रणाम सहित चरणों में अर्पित कर देता है। आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में हम आगे का अनुवाद करेंगे। धन्यवाद।